Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के वीडियो में मैं आपको R15s का रिव्यू देने जा रहा हूँ। रिव्यू देने से पहले एक बार हम इसका सिनेमैटिक शॉट देख लेते हैं। उम्मीद करता हूँ बाइक के सिनेमैटिक शॉट आपको पसंद आए होंगे। अब हम बात कर लेते हैं इसके एडवांटेज के बारे में। ये बाइक 28,177 किलोमीटर चल चुकी है। ये बाइक जो है मैंने नवंबर 2017 में ली थी, तो लगभग इसको चार साल कंप्लीट हो गए हैं। इस नवंबर में, यानी नवंबर 2021 में इसके फोर ईयर कंप्लीट हो जाएंगे। तो इसके एडवांटेज के बारे में बात करें तो सबसे पहला जो इसका एडवांटेज है वो है गाड़ी का लुक। गाड़ी का लुक बहुत ही बेहतरीन है। गाड़ी के लुक में कहीं कोई कमी नहीं है। तो गाड़ी का लुक देखने के बाद सेकंड जो इसका एडवांटेज है वो इसकी परफॉर्मेंस। अब परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो परफॉर्मेंस में आता है सबसे पहले बाइक का एवरेज। बाइक का एवरेज बहुत ही अच्छा है। हाईवे पे ये आपको दे देती है 45 का एवरेज, 45, 42 से 45 तक का एवरेज आपको हाईवे पे मिल जाता है। एंड सिटी में आपको 35 टू 40 का एवरेज इसका मिल जाता है। जो इसकी कॉम्पिटिटर जो बाइक्स हैं इस इस रेंज में जो इसकी कॉम्पिटिटर बाइक्स हैं वो इतना एवरेज नहीं दे पाती है। तो फर्स्ट इसका जो एडवांटेज है वो है इसका बाइक का एवरेज। सेकंड जो इसका एडवांटेज है वो है इसका मेंटेनेंस कॉस्ट। इसका मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत ही लो है। थर्ड जो इसका एडवांटेज है वो इसकी गियर शिफ्टिंग। गियर शिफ्टिंग भी बहुत ही स्मूथ है इस गाड़ी की। यह गाड़ी जो top speed जो इस गाड़ी ने जो मुझे top speed दी है वो लगभग 132 के अराउंड दिया है। और इसकी सबसे अच्छी खूबी ये है कि ये अगर आप इसको top speed में चला रहे हो, top speed में चलाने के बावजूद ये गाड़ी बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं होगी। आपने कभी देखा होगा कि नॉर्मल बाइक्स जो है जब हम उसको top speed चलाते हैं तो इंजन बिल्कुल वाइब्रेट करने लग जाता है। इस गाड़ी में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप इसको top speed में भी चलाते हो 130, 140, तो भी इस गाड़ी में कहीं आपको वाइब्रेशन फील नहीं होगा। तो ये इसके कुछ एडवांटेज हैं। पाँच साल, लगभग चार साल इस बाइक को लिए हो गई, गाड़ी में कोई कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, गाड़ी बिल्कुल स्मूथ चलती है। तो ये था R15s का रिव्यू। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.